हलो एवरिवन विल्कम टो माई चैनल आज के वीडियो में हम जानेंगे गंगाधारा नाम का मतलब अगर आप अपने बच्चे का नाम गंगाधारा रखने की सोच रहे हैं तो पहले उसका मतलब जान लेना जरूरी है आपको बता दें कि गंगा धारा का मतलब गंगा नदी भगवान सीव के भगवान होता है गंगा नदी भगवान सीव के भगवान मतलब होने के कारण गंगा धारा नाम बहुत सुंदर बन जाता है सास्तरों में गंगा धारा नाम को काफी अच्छा माना गया है और इसका मतलब यानि गंगा नदी भगवान सीव के भगवान भी लोगों को बहुत पसंद आता है गंगा धारा नाम का अर्थ जानने के बाद आप भी अपने बच्चे को गंगा धारा नाम अराम से दे सकते हैं यह माना जाता है कि यदि आपका नाम गंगाधारा है और इसका अर्थ गंगा नदी भगवान सीव के भगवान है तो इसका गहरा प्रुभाव व्यक्ति के सुभाव पर भी पड़ता है गंगाधारा नाम की रासी कुम्भ होती है भगवाम सनी देव और हनुमान जी को कुम्भ रासी का राध देव माना जाता है कुम्भ रासी के गंगाधारा नाम के लड़कों की उतेजना और परिसंचरन को यूरेनस गरह द्वारा नियंतरित किया जाता है जिस समय ब्रिक्ष फलों और फूलों से भर जाते हैं उस मौसम में गंगधारा नाम के लड़के जन्व लेते हैं गंगधारा नाम के लड़के सुभाव से गुसेल किस्म के होते हैं इन गंगधारा नाम के लड़कों में एलरजी, सूजन और हिर्दय समंदी समस्याओं और गठिया होने की संभावना रहती है गंगधारा नाम के लड़के अकलमंद, ऊरज़ा से भरपूर और परुपकारी होते हैं इन्हें दोस्ती करना पसंद होता है गंगाधारा नाम का सुबंक गंगाधारा नाम का रासिक्र, सनी और सुबंक आर्थ है गंगाधारा नाम वाले लोग धन की वचत करने में निपुन होते हैं इसलिए इनके पास समय सा धन रहता है इस अंक वाले लोगों को अपने नियम खुद बनाना और उनका पालन करना अच्छा लगता है इन्हें संगीत बहुत पसंद होती है गंगाधारा नाम के लोग मैनत और लगन से सफल होते हैं ये किस्मत पर निर्भर नहीं रहते ये दयालू सुभाव के होते हैं लेकिन इन्हें अपने जीवन में सफलता थोड़ी देर से मिलती है गंगाधारा नाम के वेक्ति का वेक्तित्व गंगाधारा नाम के लोग कुम्भ रासी के होते हैं गंगधारा नाम के लोग परती भवान, खुद पर नियंतरन रखने वाले और नरम दिल के इंसान होते हैं इस नाम के लोग बुद्धिमान होने के साथ साथ अपनी समझदारी पर गर्व भी करते हैं इस रासी वाले लोगों के सो भाव को समझना थोड़ा मुश्किल होता है यूं तो गंगा धारा नाम के लोग समाजिक होते हैं लेकिन ये दोस्त चुनते वक्त एहतियाद बरतते हैं इस रासी के लोगों में काफी हमदर्दी होती है और ये जरूरत मंदों की बहुत मदद कर करते हैं और इसी के साथ आज के वीडियों में बस इतना ही थाएं क्यूं सो मच पर वाचिंग मैं वीडियो कर दो